दोस्तों, आज हमारे पास केबल टीवी का Power supply आया है। इसमें प्रॉब्लम है, तीनों में पावर ऑन नहीं हो रहा है। इसमें देखिए कौन सा कौन सा कंपनी का है। ये देखिए शार्प कंपनी का है, गैबरिट का भी है और मेट्रो का भी है। देखिए इसमें पैंतीस वोल्ट निकलना चाहिए, इसमें चालीस वोल्ट, इसमें भी चालीस वोल्ट। आइए हम ये तीनों को खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। खोलने के बाद मिलते हैं। देखिए हमने ये तीनों को खोल लिया है। इसको हम तीनों को अभी कैसे रिपेयर करते हैं अब देखिए, ठीक है। ये हमने कैमरे को सेट कर लेता हूँ। ये हमने कैमरा सेट कर लिया। अभी इसमें देखिए ये पावर जल रहा है, ठीक है। इसमें अभी पावर जल रहा है। अभी हम इसको एक एक करके पावर लगा के देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम है। इसमें पहले मैं इसमें लाइन लाइन लगाता हूँ। देखिए इसमें मैंने पावर दे दिया, लेकिन कोई लाइट वगैरह नहीं जल रहा है, ठीक है। नमस्कार, इसको, इसको मैंने सेट कर लिया। अभी हम इसको लाइन देंगे। ये गैबरिट का है, देखिए इसमें भी ये जल रहा है, ये मतलब ये ठीक है।
अभी हम मेट्रो को लाइन देंगे, इसको देखते हैं। देखिए ये भी लाइट नहीं जल रहा है, ठीक है। अभी हम इसको कैसे रिपेयर करते हैं अब देखिए। इसमें है प्रॉब्लम क्या है, ये देखिए एक एसी का कनेक्शन टूटा हुआ है, इस एसी का कनेक्शन टूटा हुआ है ये मेट्रो में। ये एसी का कनेक्शन हम दे के देखते हैं, शायद ये ठीक हो सकता है। ये हमने इसको कनेक्शन कर दिया, अभी देखते हैं। इसमें एसी सप्लाई आता है कि नहीं देखते हैं। ये एसी सप्लाई आ रहा है। इसमें प्रॉब्लम है, लाइट नहीं जल रहा है, ये ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। मैं इसका भी पूरा खोल लेता हूँ, निकलने के बाद मिलते हैं। देखिए मैंने इसको निकाल लिया, ये इसमें था और इसमें दो कनेक्शन रहता है, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव है। ये पॉजिटिव है और ये दोनों है। इसमें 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 रहता है पॉजिटिव, इसमें रहता है नेगेटिव, ठीक है। लाइन दे दिया। अभी हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए इसमें वोल्टेज शो कर रहा है लेकिन इंडिकेटर नहीं जल रहा है, ठीक है। इसका इंडिकेटर हम चेक करेंगे। इसमें जो एल ई डी है ये ग्लो नहीं कर रहा है, शायद ये एल ई डी ख़राब हो सकता है। हम इसका एल ई डी चेक करते हैं। पहले इसका पावर डिस्कनेक्ट कर देते हैं। मैंने पावर डिस्कनेक्ट कर दिया। एल ई डी चेक करेंगे अभी।
इसका एल ई डी ख़राब है, मैं इसका एल ई डी निकाल देता हूँ। कि मैंने इसका एल ई डी निकाल दिया, हम दूसरा लगाएंगे। देखिए मैंने एल ई डी ले लिया। अभी हम इसको इसमें एल ई डी लगा लगा के चेक करेंगे जलता है कि नहीं। ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, ठीक है। ये देखिए एल ई डी ग्लो कर रहा है। हम इस एल ई डी को इसमें लगाएंगे। ये हमने लगा दिया। तो अभी सोल्डरिंग करना है। दोनों दोनों ज़्यादा थोड़ा बड़ा है, एक काट देंगे काट देंगे इसको। मैंने काट दिया। अब इसको इसी लगा के देखते हैं। ये एसी है, इसको हम इसमें लगा दिया। ये देखिए ये ग्लो कर रहा है, ये देखिए पूरा ग्लो कर रहा है। इसका वोल्टेज हम चेक करेंगे कितना निकल रहा है। ये वाला पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। ये देखिए पैंतीस वोल्ट शो कर रहा है, thirty point thirty five point forty five. ये बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये रिपेयर हो गया। ये कुछ नहीं हुआ, इसमें एक एसी का तार टूटा हुआ था और एक एल ई डी ख़राब था, ठीक है। अब ये दूसरा निकालते हैं, इसको सेट कर देते हैं। देखिए हमने दूसरा खोल लिया, इसको चेक करते हैं। ये देखिए वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो रहा है, देखिए वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो रहा है, इसमें प्रॉब्लम है, इनपुट में कोई प्रॉब्लम होगा, देखते हैं। शायद इसका मेन कैपेसिटर ख़राब है, इसको हम देखते हैं। इसका पावर बंद कर देते हैं। मैं इसका पावर बंद कर दिया। ये देखिए इसका कैपेसिटर थोड़ा सा फूल गया है। ये देखिए मेन कैपेसिटर, इसको हम चेंज करते हैं। इसको हम यहाँ से काट देंगे। देखिए इसका कैपेसिटर हमने खोल दिया है, दूसरा लगाएंगे इसमें भी। इनके पैरों को थोड़ा सीधा कर लेते हैं। ये देखिए मेरे पास एक कैपेसिटर है, इसका जो लेग है थोड़ा छोटा है, इसलिए मैंने इसका लेग काट दिया, उधर रख दिया। ठीक है, इस लेग में उस लेग जोड़ देंगे। ये नेगेटिव है, देखिए मैंने इसमें दूसरा लगा दिया। देखिए दूसरा हमने लगा दिया। अभी हम इसको अच्छी तरह से चेक करेंगे, अब इसका वोल्टेज बराबर है कि नहीं। ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। ये देखिए कोई फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन नहीं है, अभी वोल्टेज पूरा ठीक है, बराबर है। ये भी हो गया। अभी दूसरा ये हो गया आपका शार्प शार्प वाला। अब ये एक गेबरेट, इस गेबरेट को देखेंगे, इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें मैंने इसमें मैंने एसी लगा दिया। तो देखिए ये एसी कॉर्ड है इसका, इसमें मैंने एसी लगा दिया। अभी ये इसको ये ऑन नहीं हो रहा, इसमें एस टी आर ख़राब है। देखिए एस टी आर फट गया है। ठीक है, इसको हम अभी रिपेयरिंग करेंगे। पहले इसको खोल लेते हैं, इसका बोर्ड को निकाल लेते हैं। यहाँ पर आउटपुट कनेक्शन है, इसको निकाल लेते हैं, नहीं तो ये बोर्ड नहीं निकलेगा। ठीक है, आप लोगों को अगर Power supply repair करना है पहले आउटपुट कनेक्शन निकालना होगा। ठीक है, ये मैंने निकाल लिया, थोड़ा साफ कर लेते हैं। पहले एस टी आर को निकालना होगा, एस टी आर खराब हो चुका है, इसको हम पहले निकाल लेते हैं। इसमें चार लेग होता है, ये चारों लेग को खोलना होगा। देखिए मैंने निकाल लिया, ये देखिए ये पूरा जल गया है, ये खराब हो चुका है। इसको थोड़ा साफ कर लेते हैं। ये मेरे पास डिसोल्डर वायर है, डिसोल्डर वायर से हम इसको साफ कर लेंगे। मैंने साफ कर लिया, इसको भी थोड़ा साफ कर लेंगे। चलो इसमें क्या क्या शॉर्ट है हम देखते हैं। पहले पहले मीटर को बर्जर में लगाते हैं।
इसमें शॉर्ट दिखा रहा है, इसके वजह से ये एस टी आर उड़ गया है। इसको हम पहले ये जो डायोड है, ये डायोड को हम ये डायोड को हम पहले चेक करेंगे। ये देखिए एक जीनर है इसमें, एक ऑप्टोकपलर है और एक एस सी आर है। ये तीनों को पहले चेक करना होगा। हम ये पहले ये जीनर चेक करते हैं। एक तरफ खोलने से हो जाएगा। ये हमने जीनर को निकाल लिया। इस छोटे से जीनर को हम चेक करेंगे। ये देखिए जीनर पूरा शॉर्ट है, ये भी शॉर्ट है। पहले इसको जीनर हम बदल देंगे। ये फोर वन फोर एट का जीनर है, फोर वन फोर एट का जीनर डायोड है। इसको हम इधर रख देते हैं।
देखिए मेरे पास अभी जीनर निकालना होगा, इसमें देखना होगा कौन सा है। ये देखिए मैंने ये फोर वन फोर एट का जीनर ले लिया। ये देखिए नया ले लिया। इसका ऐसा इसमें मैंने ये मैंने एस टी आर भी ले लिया। ये देखिए कौन सा नंबर रहता है इसमें। देखिए ये कौन सा रहता है, five L zero three eight zero, ये एस टी आर रहता है, ठीक है। ये हमने एस टी आर भी ले लिया। हमें चाहिए ये ऑप्टोकपलर जीनर। ये देखिए ये तीनों हम ये चारों इसमें लगाएंगे। ये ऑप्टोकपलर है, देखिए ये चार लेग का ऑप्टोकपलर होता है, चारों हम इसमें लगाएंगे। इधर हमने रख दिया। पहले हम इसका जीनर लगाएंगे। ये देखिए ये जीनर का इसमें पॉजिटिव नेगेटिव होता है। देखिए इसमें जो ये काला है ना, ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, ठीक है। इसको हम इसमें सिंबल दिया रहता है, ये देखिए इसमें सिंबल दिया रहता है, ये देखिए यहाँ और यह इसमें लगेगा। ये देखिए काला को काले रंग को काले रंग में लगा दिया, इसमें हमने इसको लगा दिया, ठीक है। अभी हम इस ऑप्टो कपलर को खोलेंगे। देखिए ये ऑप्टो कपलर मैंने खोल दिया, ये ख़राब है, ये तीनों को इधर रख दिया। अभी हम इस ऑप्टो ऑप्टो कपलर की जगह को थोड़ा साफ कर लेंगे। इसको मैंने साफ कर लिया। अब यह ऑप्टो कपलर को चेक करेंगे अभी पुराना वाले को, ये शॉर्ट है कि नहीं है। ये बिल्कुल ख़राब है। ये देखिए इसको नया लगा के देखेंगे। इसमें इसमें पॉइंट दिया हुआ रहता है, देखिए इसमें डायग्राम है। ये देखिए ये जो एक नंबर पिन है इसको हम इस तरह से लगाएंगे। ये देखिए इसको मैंने लगा लिया, इसको हम इसको लगा लिया, ठीक है। अभी इसका एस सी आर निकालेंगे, इसको भी चेक करना होगा।
Four three four three one transistor है, ये पुराना वाला है, इसको हमने अभी अभी निकाला है। तो देखते हैं, देखिए फोर थ्री वन है। इस इसको चेक करेंगे। इसको नहीं बदलने से मीटर में ठीक से नहीं दिखाता है। मैंने इसको नहीं बदलने से वोल्टेज ठीक नहीं आएगा, वोल्टेज रेगुलर ठीक से नहीं होगा। इसको बदलना ही बदलना है। ये तीनों, ये चारों चीज़ को अगर आप power supply repair करते हैं तो ये चारों चीज़ को बदलना ही पड़ेगा, तो भी रिपेयर होगा, नहीं तो दिक्कत आ जाएगा। दो दिन के बाद फिर से दिक्कत दे देगा। ये छोटे कंपोनेंट को हमने सोल्ड कर दिया। इसका जो लेग है इसको काट देते हैं, थोड़ा साफ कर लेते हैं। देखिए मैंने इसको साफ कर लिया। अभी हम इस एस टी आर को हीट सिंक में लगाएंगे। ये मैंने एस टी आर लगा दिया। इसका लेग थोड़ा टेढ़ा हो गया, इसको सीधा कर लेते हैं। इसको हम अभी एस टी आर को इसमें लगाएंगे।
देखिए मैंने एस टी आर लगा दिया, इसका चारों लेग बाहर आ गया। इसमें जो स्क्रू रहता है स्क्रू को स्क्रू लगा देते हैं। ये हीट सिंक में एक स्क्रू रहता है, ठीक है, स्क्रू हमने लगा दिया। अब इसको हम सोल्ड करेंगे। इसका भी लेग थोड़ा लंबा है, इसको भी काट देते हैं। देखिए मैंने काट दिया। अभी हम इसको लाइन देंगे, इसको हम लाइन देंगे, डायरेक्ट लाइन नहीं देंगे। इसमें एक फ्यूज़ है, ये फ्यूज़ जल गया है, इसको हम निकाल देंगे। ये हमने फ्यूज़ निकाल दिया। इसमें हम एक हंड्रेड वाट का बल्ब लगाएंगे, ठीक है, सीरीज लाइन देंगे। इसमें हंड्रेड वाट का बल्ब मैंने लगा दिया। अभी हम इसको इसमें एसी सप्लाई देंगे। ये देखिए ये इसका एसी कॉर्ड है, इसको हमने ये देखिए एसी लगा दिया। इसमें हंड्रेड वाट का बल्ब जल रहा है, मतलब और कुछ इसमें शॉर्ट है, ठीक है। इसको हम ये देखिए हंड्रेड वाट का बल्ब पूरा जल रहा है, इसमें और भी शॉर्ट है। शॉर्ट कौन सा क्या चीज़ शॉर्ट है हम देखते हैं। इसमें पहले डायोड चेक करेंगे। ये देखिए पूरा शॉर्ट बता रहा है। ये चारों डायोड को हम खोलेंगे, एक एक करके खोल करके चेक करेंगे।
देखिए मैंने इसका चारों डायोड निकाल लिया। अभी डायोड हम चेक करेंगे, देखेंगे कौन सा डायोड शॉर्ट है। ये ये भी ख़राब है, ये भी ख़राब है, ये भी ख़राब है। इसका चारों चारों डायोड शॉर्ट है, इसको हम चारों बदल देंगे। देखिए ये चारों डायोड हमने निकाल लिया। अभी इसके हम इसमें हम नया डायोड लगाएंगे। देखिए हमने नया डायोड निकाल लिया। देखिए ये चार मैंने निकाल लिया। इसमें रहता है फाइव थ्री डबल नाइन इसका नंबर है, फाइव थ्री डबल नाइन, ठीक है। दूसरा भी ये नया लगा देंगे, थोड़ा साफ कर लेंगे। इसमें भी सिंबल दिया हुआ है कैसे कैसे इसमें लगेगा। ये देखिए इसको हम इसमें लगा दिया, एक दो तीन और इधर चार। अभी हम चारों को सोल्डरिंग करेंगे। ये चारों लेग को काट देंगे। इसको हम अभी लाइन देंगे। ठीक है, लाइन दे दिया। वोल्टेज आ गया इनपुट। देखिए ये हमने सब कुछ लगा लिया तब भी नहीं ऑन हो रहा है। अभी देखिए आउटपुट निकलता है कि नहीं, देखते हैं। आउटपुट नहीं निकल रहा है। इसका पावर हमने कोई काम नहीं कर रहा है।
হ্যাঁ, ওইটা কথা নাই, ওইটা তো আমি কই নাই, না করছিল বলবা তাহলে খাও।
तो इनपुट आ रहा है लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। इसमें क्या प्रॉब्लम है देखते हैं, क्या शॉर्ट है इसमें देखते हैं,
আগে বাকি বলতা কি কি চ্যানেল আছিল?
शॉर्ट है देखते हैं।
বুঝ সোনি না, সোনি জি বাংলা আর কি, সোনি জি বাংলা এই দুইটাই।
एक सौ चार का पी एफ है, ये शॉर्ट हो सकता है, देखते हैं।
স্টার জলসা, স্টার জলসা আর কি,
ये देखिए ये शॉर्ट है, मैंने दूसरा ले लिया। देखिए ये शॉर्ट नहीं है, इसको लगा के देखते
স্টার প্লাস, স্টার প্লাস, হুম আর কি, ওটা তো সিরিয়ালি।
हैं। हम अभी लाइन देते हैं, ठीक होता है कि नहीं। ये देखिए ऑन हो गया। इसका वोल्टेज चेक करते हैं, आउटपुट निकल रहा है।
ये देखिए thirty nine thirty nine point fifty मतलब चालीस वोल्ट निकल रहा है। ओके, अभी हम ये तीनों को इसके कवर में लगाएंगे, डालेंगे, उसके बाद टेस्ट करेंगे। एक ला, एक मैंने अंदर दे दिया है इसका, अभी ये तीनों को अंदर देना है, दोनों को। इसको स्क्रू लगाना है अपना।
अभी तीनों को हम चेक करेंगे एक साथ। हमने इसी लगा दिया, देखिए तीनों में एलईडी ग्लो कर रहा है, तीनों ओके हो गया है। तो हम इसका कवर लगा देते हैं। इसमें तीनों को वोल्टेज चेक करते हैं। ये देखिए इसमें आ रहा है पैंतीस, इसमें आ रहा है पैंतीस, इसमें आ रहा है thirty nine point forty nine, तीनों ठीक है। ये हो गया मेट्रो, तीनों हमने इसमें कवर लगा दिया। इसको हम अभी स्क्रू लगा देंगे, इसके सारे स्क्रू हम लगा देंगे।
अभी हम फाइनल टेस्ट करेंगे, तीनों को लाइन देंगे। देखिए ये देखिए ये तीनों power supply हमने ओके बना लिया। देखिए ये देखिए तीनों power supply हमने रेडी कर लिया। अगर इसके बारे में कोई कुछ पूछना चाहते हैं तो मेरे मेरे को मेल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके लिए तरह तरह के वीडियो मैं बना सकूं। तो thank you, आज के लिए इतना ही। फिर मुलाकात होंगे दूसरे कोई आइटम हम आपके पास ले आएंगे। तो thank you, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों से शेयर कीजिएगा। Thank you.